ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रोव सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मेंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डैनिक राशिफल यह राशिफल है 23 अक्टोबर 2024 भुद्वार का दिन है कार्तिक महा के कृष्ण पक्ष की शब्तमीति थी है आद्रा नमक नक्षत्र होगा एवं मिथुन राशी में चंद्रमा विराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दायक सिद्ध होगा अगर किसी कारणवस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो धनिया खाकर के यात्रा का शुभारंब कर सकते हैं राहुकाल जोकी दोपहर 12 बजे से लेकर के डेड़ बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुभिया मागलिक कारिक्रम आपको संपादित नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्ने आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथ्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में मना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी मना जाता है। ये छे राशियां सबसे दिख भागी शारी रेने वाली है। सुबह छे बजे से लेके नो बजे तक लाभ और अमरत का चोग्रिया तथा उसके बाद सुबह साड़음 से दो पार बारा बजे तक शुबह का चोग्रिया। बज़े तक चर और लाब का चोगडिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुबकारी करेंगे मांगली कारी करेंगे नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का सैयोग निर्मित हो सकता है अब हम आपको मेस से ले करके मीन सभी बरा राशी वालों का दैनि इस रासी की इस्थाई संपती प्रापर्टी के लेंदेन संबंदी कुछ लाबदायक योजनाएं बनेगी घर के भदलाव संबंदी विशय पर भी मातुपूर्ण चर्चा होगी रुके हुए अटके हुए काम पूरे होंगे अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के सा मोज मस्ती संबंदी गती विडियो में व्यतीत होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रश विश्वास भी आपको शान्ती और मानसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है इसलिए फालतू की गतीविधियों से अपना ध्यान ठाए किसी नजदी की मित्रे या रिस्तिदार से मामूली बात को लेकर के व से निकलते हैं तो आप का देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मित्राशी की घर में रिष्ट्दारों का या मेहमानों का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आदान बच्चों पर कठोर नियंतर न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्तता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किस करने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तूओं को संभाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के म की परिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के परती आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई अर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी बहुत अधिक वहम व संक्रिणता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लॉंग या फिर इलाइची खाना आपका विशेस योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश्वी प्राप्ति होगी आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भ बिवाद में बिल्कुल ना पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन हो सकती है उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तु खाकर निकलते हैं तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भग निकट संबंदियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिकता की वजह से स्वभाव में चिर्चड़ापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्ता को खराब कर सकता है अपने स् सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निश्चय ही आपके स्वभाव में एक जो है सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भैवान विश्ण सिक्रासी की घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना अपके जीवन को कुछ सकारात्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा आज्याकारी रहेंग अर्थिक स्थिति में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनेतिक गति विधियों से जोड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे तथा उनके सांथ लाबदाय विधियों का नाजाईस फाइदा उठाकर आपको नुकसान पहुचा सकता है बच्चों की गति विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्नुजी के मंदिर में कैसर या हल्दी च पुरा सहयोग करना आपको महत्वपुन मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशखबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुश्यों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रिया आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अठके हुए रुके हुए कारियों में व्यतित करेंगे इस्थाई संपत्ति भूमी भवन वहन संबंदी कारिय भी आपके संपन्न हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योज चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुश खबरी ऐसी मिलने वाली है जिसे आपकी चिंताएं लगभख समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका समपूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतीत करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से समपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में छट के ऊपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा और आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रं लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद